Hello guys, this is me Ziaul Hasan and you're watching Hasan Art Studio, and this is the another video of the Mission 30 series, and in this video we will discuss about painting. और जो ये मॉडर्न पेंटिंग्स हैं, अब हमारे तीन चैप्टर बचे हैं बस, जिसमें modern paintings and graphic prints and sculpture. तो ये तीन चैप्टर uh, जो हैं ये Modern Painting के मॉडर्न एरा के अंडर में आते हैं। तो मॉडर्न एरा में अब हम देखते हैं पेंटिंग। तो इसमें सिर्फ पेंटिंग रखी हुई है डायरेक्ट, और उनके पेंटर्स के uh, थोड़ा बहुत हम यहाँ पर डिस्क्रिप्शन देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम चार पेंटिंग यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि आपके सिलेबस में है, जिसमें Ram Venkat Singh pride of the ocean, Mother Teresa, mother and child and Haldi grinder. यहाँ पर हमें थोड़ा जो इनका मीडियम है उनमें चेंजेस देखने को मिलेंगे। जो हमारा डेक्कन चैप्टर था वहाँ तक हमने पढ़ा कि मीडियम हमारे water colour and technique tempera use हुई है। उसके बाद बंगाल स्कूल में हमने पढ़ा technique wash and tempera use हुई है और मीडियम वाटर कलर ही है। अब जो है यहाँ पर मीडियम चेंज होने वाले हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और यहाँ की जितनी भी पेंटिंग्स हैं बंगाल स्कूल से आगे की, उनका जो कलेक्शन है ज़्यादातर पेंटिंग्स का वो national gallery of modern art में है। और उससे पहले की जो डेक्कन स्कूल से पहले की पेंटिंग है उनका collection national museum new Delhi में है। तो यहाँ पर चलिए शुरू करते हैं, पहली पेंटिंग देखते हैं, Ram Venkat Singh the pride of the ocean. <clears throat> तो इस पेंटिंग के आर्टिस्ट हैं Raja Ravi Verma. Raja Ravi Verma के बारे में हमने मॉडर्न ट्रेंड्स की बात हो रही थी तो तब हमने इनके बारे में पढ़ा था। तो यहाँ पर आप देख लेते हैं Raja Ravi Verma इसके पेंटर हैं। Period modern, medium oil colour on canvas, circa nineteen century, collection Chitrashala Mysore Karnataka. क्योंकि ये कर्नाटक साइड से थे तो इनकी जो पेंटिंग है ये कलेक्शन इसका वहीं पर है। सब्जेक्ट मैटर की बात करें तो this painting is based on the scene from the Valmiki Ramayana. तो रामायणा से ये सीन लिया गया है। कंपोजिशन की बात करें तो this painting based on the scene from the Valmiki Ramayana and this is the Puranic ancient mythological story themes painted by Raja Ravi Varma. और इनका जो स्टाइल था वो यूरोपियन स्टाइल था, जैसे हमने पढ़ा था कि ये थीम्स जो है वो इंडियन रखते थे और जो स्टाइल होता था इनका वो यूरोपियन होता था, जैसे यहाँ पर रियलिस्टिक चीज़ें आपको दिख रही हैं। He was one of the first Indian painter to use oil paint and master the art of lithographic reproduction for mythological subject. तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये फर्स्ट इंडियन पेंटर हैं जिन्होंने ऑयल पेंटिंग करना शुरू किया था और ये लिथोग्राफिक रिप्रोडक्शन में भी माहिर थे और इन्होंने ही पहले सबसे पहले लिथोग्राफ यहाँ पर करना शुरू किया था। जिसमें क्या होता है, जो पेंटिंग होती है उनको प्रिंट करके रखा जाता है और फिर बाद में उनको भी सेल करा जाता है। जैसे कि पेंटिंग तो एक है, अब उसकी कॉपी करेंगे तो कुछ ना कुछ उसमें डिफरेंट हो जाएगा, बट यहाँ पर पेंटिंग को अगर कॉपी करेंगे या फिर प्रिंट करेंगे तो सेम टू सेम आएगी। तो ऐसी सेम टू सेम painting फिर लोगों के घरों तक पहुंची और उनकी पूजा होनी शुरू हुई। And he used in this painting the style of academic realism, जैसे कि हम बात कर रहे थे। And in this scene Ram need to build a bridge in in southern Indian to the island of Sri Lanka for his army to cross the ocean. तो ये तब की बात है जब राम सीता को लेने के लिए श्रीलंका जा रहे थे, जब रावण सीता जी को उठा करके ले गया। Varun god of ocean not giving way to reach Lanka to Ram. तो यहाँ पर जो गॉड ऑफ ओशन है वरुणा, तो वो यहाँ पर उनको रास्ता नहीं दे रखे हैं लंका लंका जाने के लिए। But Ram in anger stands to shoot his fiery arrow into the ocean. तो यहाँ पर वो गुस्से में खड़े हुए हैं अपनी फेरी अपनी बॉ को छोड़ने के लिए इसके ओशन के अंदर। अगर उन्होंने ओशन में छोड़ दिए तो पूरा ओशन सूख जाता। And the whole composition is well balanced and dark colour are used, European effect in quite visible in the painting. तो यहाँ पर हमें यूरोपियन इफेक्ट देखने को मिलता है और यहाँ पर बैकग्राउंड डार्क है और यहाँ बहुत सारे आप रियलिस्टिक चीज़ें देख सकते हैं और यहाँ पर फिगर भी आप देख सकते हैं, फोर फिगर इसमें दे रखे हैं। ये सारी चीज़ें आप डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं अगर आपसे डिस्क्रिप्शन पूछा जाता है तो। तो यहाँ पर जो वरुण आए हैं वो अपनी वाइफ्स के साथ यहाँ पर आए हुए हैं इनको रोकने के लिए, बट ये बहुत एंगर में हैं और ये कह रहे हैं कि अगर आपने मुझे रास्ता नहीं दिया तो मैं ये आपका पूरा समुद्र सुखा दूँ। तो इसके पीछे की जो स्टोरी है आप लोगों को ज़्यादा बेहतर पता होगी, तो वो आप स्टोरी भी इसमें थोड़ी बहुत लिख सकते हैं ताकि आपके 200 वर्ड्स हो सकें अगर ये 200 वर्ड्स में आता है तो। अब Raja Ravi Verma के बारे में थोड़ा बहुत देख लेते हैं यहाँ पर। वैसे तो आर्टिस्ट के बारे में ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, लेकिन फिर भी हम यहाँ पर थोड़ा देख लेते हैं। Raja Ravi Varma was a self made artist who is known for introducing oil on canvas in India. तो ये इंडियन आर्टिस्ट हैं जिन्होंने यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया ऑयल ऑन कैनवस painting करना। And he copied their work as a oleograph and were sold in market and entered people's home as a calendar image. तो यहाँ पर इन्होंने ओलियोग्राफ की शुरुआत की थी जिसमें कि ये अपनी painting को जो है प्रिंट करके सब लोगों को यहाँ पर सेल आउट कर रहे थे। And he was born on April twenty nine eighteen forty eight. तो ये डेट्स वगैरह याद रखने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप painting के फील्ड में ही कुछ अगर करना चाहते हैं तो ये आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। And in a small village of Kerala in a royal family and in age fourteen he was sent to present three miniature painting to the Maharaja of Travancore. तो यहाँ जब ये चौदह साल के थे तो इन्होंने तीन Miniature Painting महाराजा त्रावणकोर को सेंड करी थी। And Maharaja recognise his talent and let him learn from a palace painter Rama Swami Naidu. Later he learned European art from Theodore Johnson, a British painter. लेकिन इसमें ना थोड़ा कंट्रोवर्सी है कि वो किसी आर्टिस्ट से नहीं पढ़े हैं, उन्होंने किसी से नहीं सीखा है, लेकिन यहाँ पर मेरे को सोर्स से पता चला था थियोडोर जॉनसन, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है।
And he painted Indian themes of Mahabharata and Ramayana in European style, जैसे हमने पहले बात करी थी। And he was disliked by critics for using models to paint deities. तो यहाँ पर इनको क्रिटिक भी बहुत किया गया है, क्योंकि जो पंडित लोग थे उस टाइम पे तो वो इनको क्रिटिसाइज़ करते थे कि ये जो गॉड एंड गॉडेज हैं उनकी पेंटिंग्स बनाने के लिए लाइव लोगों का यूज़ करते थे, मतलब किसी लेडी को सामने बिठा करके, किसी महिला को सामने बिठा करके ये गॉडेज वगैरह बनाते थे। तो इसलिए इनके बहुत ज़्यादा मुखालफत की जाती थी और ये न्यूड पेंटिंग्स बनाने की वजह से भी बहुत ज़्यादा उस टाइम पे क्रिटिसाइज़ हुआ इनका। इनकी आप मूवी भी देख सकते हैं जिसका नाम है रंग रसिया, ये यूट्यूब पे भी मिल जाएगी आपको। इसमें रणदीप हुड्डा ने रोल निभाया है इनका, तो ये काफ़ी अच्छी मूवी है वो, आप देख सकते हैं, पूरी आपको स्टोरी समझ आ जाएगी बहुत ज़्यादा सही अच्छे से। His other well known paintings, तो ये और अदर पेंटिंग्स हैं इनकी, ये भी आप देख सकते हैं, लेकिन इनको याद रखने की आपको ज़रूरत नहीं है अगर आप पेंटिंग में आगे कुछ नहीं करना चाहते हैं तो। ट्वेल्थ क्लास में हैं तो ये आपसे नहीं पूछे जाएंगे इतने सारे, <clears throat> लेकिन यहाँ फ्रूट सेलर वगैरह और जो हम पेंटिंग की बात करें Ram Venkatesh bride of the ocean, तो उसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है। And title of the painting Mother Teresa, next painting की बात करते हैं तो mother Teresa painting यहाँ पर MF Hussain की बनाई हुई है, मॉडर्न पीरियड है, ऑयल कलर ऑन कैनवस, और इसका circa 1979 to 80 AD and collection National Gallery of Modern Art New Delhi. Subject matter, this painting from the series Mother Teresa by Hussain, and Hussain has given a tribute to the lady Mother Teresa who served the poor and the homeless uh, throughout her life. तो ये पूरी लाइफ में जो मदर टेरेसा हैं तो उन्होंने पूरी लाइफ में गरीबों की मदद की है, यहाँ पर जिनके घर नहीं हैं उनको आसरा दिया है, तो ये उनके बारे में यहाँ पर इसको डिपिक्शन किया गया है MF Hussain द्वारा। कंपोजिशन की बात करें तो the figure of the faceless mother appear several times and each time holding baby with the lot of attention given to the hand. तो यहाँ पर हर कई बार यहाँ पर उनको दर्शाया गया है वन टू थ्री, और यहाँ पर हर जगह पर इनके पास कोई कोई ना कोई बच्चा यहाँ पर दिखाया गया है। तो यहाँ जैसे आप देख रहे हैं ये हाथ जो दिखाया गया है इसको अलग से डिपिक्शन दिया गया है, हाईलाइट दिया गया है ताकि वो बता सकें कि इनका हाथ सबके ऊपर है। एंड इन्होंने जैसे चिल्ड्रंस वगैरह जो होमलेस पीपल हैं उनको आसरा दिया है एंड ये सारी चीज़ें इसमें दिखाई गई हैं। और ये एक कोलाज टाइप का पेंटिंग है जिसमें तीन पैनल यहाँ पर दिखते हैं और तीन पार्ट्स में इसे डिवाइड किया गया है। And this speaks of the artist's familiarity with the European art, especially the famous sculpture of Italian Renaissance master Michelangelo and Pieta of Byzantine Church. Byzantine Church है जिसमें माइकलएंजेलो की पेंटिंग्स बनी हुई हैं, उसकी छत पे चर्च की, तो वहाँ ये उस टाइम पे घूमने गए थे जब ये painting सीरीज़ बनाई थी। तो उससे पहले इन्होंने ऐसी पेंटिंग्स मतलब थोड़ा बहुत वहाँ से इन्होंने आइडिया लिया है, तो वो सारी चीज़ यहाँ पर देखने को मिलती है। And the central figure of the seated mother has grown up man laying on her lap horizontally. तो ये इसमें हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जो सेंटर वाला फिगर है तो उसमें यहाँ पर एक इतना बड़ा उनके लैप में लेटा हुआ दिख रहा है। And painting look like a collage of paper cutout. तो यहाँ पर जैसे तीन पार्ट्स में इसे डिवाइड किया गया है तो ये कटआउट जैसा लगता है, पेपर में से काट काट के इसे हमें चिपकाया गया है। And Husain give us clue to understand the story behind this for making faceless figure. तो यहाँ पर फेस फेसलेस फिगर इसलिए बनाए गए हैं ताकि हम खुद से इसके जो फेशियल फीचर्स हैं या फिर जो एक्सप्रेशन है वो हम खुद से समझ सकें कि इन्होंने क्या क्या वो सोसाइटी को बताना चाहती हैं, वो आप अपने हिसाब से आप समझ सकें। तो ऐसा कुछ इस painting में दिखाया गया है। अब हुसैन के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। Maqbool Fida Hussain was born in Madhya Pradesh on September 17, 1915, schooling from Indore, and he got admitted to an art college in Bombay but had to drop out due to the shortage of money. तो यहाँ पर उनके पैसे ना होने की वजह से उनके पास ज़्यादा, तो इन्होंने अपना कॉलेज भी स्कूल भी छोड़ना पड़ा। And he then started painting poster for the Indian cinema. उस टाइम पे फ्लैग्स वगैरह नहीं चलते थे, तो इंडियन सिनेमा मतलब जो भी मूवीज़ आती थी तो दीवारों पे पोस्टर हाथ से बनाए जाते थे, तो उनमें से वन ऑफ द पेंटर ये थे जो हाथों से painting बनाते थे। एंड इनकी इतना प्रैक्टिस हो गई थी उस टाइम पे, क्योंकि माधुरी दीक्षित के उस टाइम पे ज़्यादा मूवीज़ आती थी, तो ये बिना देखे माधुरी दीक्षित को ऐसे ही बना सकते थे, इतना इनको प्रैक्टिस हो गई थी। And his creation Sunehra Sansar was exhibited in Bombay in 1947, after which he gained a lot of popularity. तो सबसे पहले इनको ये जो लाइट में है सुनहरा संसार, इनकी एग्जीबिशन थी बॉम्बे में 1947 में, तो उसके बाद ये लाइट में इन लोग इनको लोग जानने लग गए। And he was deeply influenced by the Basohli school and European artist like Picasso and John Gris. तो ये इन्फ्लुएंसेस हैं Picasso and European artist John Gris से और बसोली स्कूल से। तो क्योंकि इन्हें इंडिया का पिकासो भी कहा जाता है, ये भी आप याद रखेंगे कि who is known as Indian Picasso. Okay, his execution is modern but themes are traditional. तो यहाँ पर जो अगर इनका एग्जीक्यूशन मतलब पेंटिंग्स देखें इनकी बनाई हुई तो वो मॉडर्न है, बट थीम्स यहाँ पर ट्रेडिशन रखी गई हैं, पुरानी थीम्स इन्होंने ली हैं। And his painting on Ramayana and Mahabharata expressing violence and injustice are world famous. तो इन्होंने जो रामायण और महाभारत पे पेंटिंग्स बनाई है ऐसी कुछ, तो उसमें इनजस्टिस दिखा है उनके साथ, तो इन्होंने कुछ ऐसी पेंटिंग्स बनाई हैं जिनकी मुखालफत की गई, जिनको बायकॉट किया गया और जिसकी वजह से इन्हें इंडिया छोड़ करके जाना पड़ा। And he was awarded the Padma Shri, Padma Bhushan and Padma Vibhushan by the government of India. तो ये एक ऐसे आर्टिस्ट हैं जिनको पद्मश्री भी, पद्म भूषण भी एंड पद्म विभूषण भी मिला हुआ है, जिनको तीनों ये ग्रेटेस्ट अवार्ड होते हैं किसी भी फील्ड में, तो ये उनको मिले हुए हैं। ये ऐसे one of the famous artist हैं। MF Hussain also known as the Pablo Picasso of India, तो ये इंडिया के पिकासो भी कहे जाते हैं। अगर नेक्स्ट Painting के बारे में बात करें तो mother and child, mother and child में क्या दिया गया है उसके बारे में देखते हैं। तो जैमिनी रॉय की ये Painting है and modern water colour in paper, तो ये एक ऐसी Painting है जिसमें वाटर कलर यूज़ हुआ दिख रहा है हमें Modern पेंटिंग्स में भी। एंड इसका सर्के की बात करें तो nineteen thirty nine collection National Gallery of Modern Art New Delhi. Subject matter इसका है, in this painting a mother and her child unconditional love has shown with the simplification. तो यहाँ पर बेसिकली uh, ये लव uh, यहाँ पर दिखाया गया है मॉम का uh, बच्चे के लिए, बच्चे का मॉम के लिए। एंड इसका कॉम्पोजिशन देख लेते हैं। In this painting a mother and her child are rendered with the bold simplification and thick outline with the sweeping brush stroke. तो ये जो आप स्ट्रोक देख रहे हैं तो ये स्वीपिंग मतलब ऐसे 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 मारे हुए स्ट्रोक्स हैं जिनसे इसमें इसमें बहुत ज़्यादा रिदम दिखता है हमें, और बोल्ड स्ट्रोक्स यहाँ पर मतलब मोटी लाइन से ये बनाई गई है। Figure are coloured in dull yellow and brick red background. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं dull yellow colour and brick red background इस Painting में देखने को मिलता है। And the two dimensional nature of the painting is derived from Pat painting and his search for simplicity and pure form is visible. तो यहाँ पर जो आर्टिस्ट हैं जैमिनी रॉय, तो उन्होंने ये सिंप्लीफिकेशन लाने के लिए अपनी पेंटिंग्स में पूरे एरिया में जा जा करके वहाँ के ट्रेडिशन सीखा है। गाँवों में जा कर के, जैसे गाँवों में घरों में पेंटिंग्स होती हैं बनी हुई, घरों के बाहर पेंटिंग्स होती हैं बनी हुई, होती थी बनी हुई, जैसे मिट्टी के घर होते हैं तो उन पर पुरानी महिलाएँ Painting करती थीं अपने हाथ से। पुराने घरों पर अगर हम देखते हैं तो बहुत सिंपल Painting होती है, तो वो सिंप्लिसिटी लाने के लिए इन्होंने पूरे एरिया का वहाँ पर कोलकाता साइड का पूरे एरिया का इन्होंने भ्रमण किया था या फिर विजिट किए थे इन्होंने सारे एरियाज़, ये सिंप्लीफिकेशन लाने के लिए जो कि इस Painting में दिखता है। And Roy borrowed volume, rhythm, decorative clarity and instrumentality of the Pat in the in his art work. तो पट एक कालीघाट की पट चित्रकला होती है, कालीघाट वहाँ की जो Painting होती हैं कालीघाट की पटचित्र, तो ये वो पटचित्र यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। उसकी सिंप्लिसिटी, उसकी डॉक्यूमेंटेशन, उसकी डेकोरेटिव, उसका रिदम, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। To achieve and learn the purity of the Pat, he first made many monochrome brushes drawing and then gradually move to basic seven colours applied with the tempera. तो यहाँ पर सबसे पहले ये क्या करते थे, मोनोक्रोम पेंटिंग्स बनाते थे। अभी भी बहुत सारे आर्टिस्ट मोनोक्रोम Painting बनाते हैं पहले, फिर उसके ऊपर कलर अप्लाई करते हैं। मोनोक्रोम मतलब होता है एक ही कलर से उसमें शेड, एक ही कलर के शेड से हम पहले ड्राइंग को निकालते हैं, मतलब जो भी चीज़ें हमें शेप देनी होती है वो शेप देते हैं, फिर बाद में उसमें कलर करते हैं। तो ये पहले ऐसा करते थे, फिर उसमें सेवन सिंपल कलर और सेवन कलर्स यहाँ पर अप्लाई करते थे। And Indian red, yellow, ochre, cadmium green, vermilion, charcoal grey, तो ये सारे कलर्स इसमें ये यूज़ करते थे। अगर जैमिनी रॉय के बारे में बात करें, Jamini Roy was born in April 1887 in a village the district of Bankura in West Bengal. तो बांकुरा डिस्ट्रिक्ट के ये वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं। And uh, the richness and culture of village life contributed greatly to the culture development of his later life. तो इनकी जो बाद की लाइफ थी वो सारा विलेज का जो सारी चीज़ें थी वो उनकी पेंटिंग्स में हमें देखने को मिलती हैं। And he travel to the countryside of Bengal to collect folk paintings and learn from folk artisan. तो यहाँ पर इन्होंने कंट्री साइड मतलब गाँवों का यहाँ पर इन्होंने भ्रमण किया है या फिर विज़िट किया है गाँवों को, और वहाँ पर इन्होंने जो वहाँ के जो आर्टिस्ट हैं, रीजनल आर्टिस्ट जो होते हैं, तो उनसे यहाँ पर सीखा है इन्होंने इतना सिंप्लिसिटी और इतना ये traditional art. And from 1925 he started painting in the style of the Patuas of Kalighat. तो यहाँ पर पट चित्रकला इन्होंने शुरू करी थी 1925 में। And his painting won international fame after exhibition in London in 1946 and in New York in 1953। तो ये इनकी पेंटिंग जो है फेम इनको मिला 1946 एंड 1953 की एग्जीबिशन से। And he was a lone traveller and art to him was a mission. तो ये एक ट्रैवलर थे, एक आर्ट के फील्ड में ट्रैवलर थे, और इनका जो पैशन था या जो मिशन था वो आर्ट था, ओनली आर्ट, ठीक है। And he was called the father of of the folk renaissance of India. Father of folk renaissance of India जो कहे जाते हैं वो जैमिनी रॉय कहे जाते हैं। ये पिछली बार भी ये क्वेश्चन में आया था और आप लोग यहाँ पर डिस्ट्रैक्ट हो गए थे। ये फोक रेनेसेंस, फोक की बात हो रही है तो फोक रेनेसेंस के ये फादर ऑफ इंडिया कहलाए जाते हैं। अगर रेनेसेंस ऑफ इंडिया की बात करें, ओनली रेनेसेंस इंडिया की बात करें, तो वो अबनींद्रनाथ टैगोर कहलाते हैं, father of renaissance art Abanindranath Tagore. और फोक रेनेसेंस तो ये जैमिनी रॉय। ये बहुत ही माइन्यूट डिटेल है, इसे आपको ज़रूर याद रखना है क्योंकि पिछली बार बहुत सारे बच्चों का इसी वजह से ये गड़बड़ हुआ था। And title of the painting Haldi grinder, next painting Amrita Shergill ने पेंटिंग बनाई है। मॉडर्न इसका पीरियड है और medium oil on canvas and sir का देखें तो 1940, collection National Gallery of Modern Art. Subject है depicting Indian women busy in a traditional activity grinding dry turmeric. तो ये जैसे Haldi Grinder इस पेंटिंग का नाम है तो वहीं से आप समझ सकते हैं कि जो इंडियन वीमेन है जो उनकी ट्रेडिशनल एक्टिविटी है उस टाइम पे जो हल्दी वगैरह या मसाले या फिर जो अनाज वगैरह होता है वो खुद हाथ से पीसा करती थी। कंपोजिशन की बात करें, Amrita Shergill painted Haldi grinder in 1940 and this was the time when she was seeking inspiration from Indian idyllic rural scenes. तो यहाँ पर वो ये वो टाइम है जब ये इंडिया की जो डे टू डे लाइफ है, वहाँ की जो वीमेंस की लाइफ है, उनसे सीख रही थी। And the focus of this Amrita's painting is intended for a showcase on the burden life of women in India. तो ये शोकेस कर रही थी इंडियन की वीमेन की life and depicting Indian women busy in the traditional activity of grinding drying turmeric had to be painted in Indian style. तो ये अमृता शेरगिल इंडियन पेंटिंग्स अभी यहाँ पर क्यों सीख रही थी या इंडियन ट्रेडिशन क्यों सीख रही थी? क्योंकि ये इंडियन नहीं थी, ये बाहर से आई हैं। अगर इनकी बात करें तो ये हंगेरियन हैं, हंगरी से आई हैं, क्योंकि इनकी मम्मा जो थी, इनकी मम्मी हंगेरियन थी और इनके फादर इंडियन सिख फैमिली से बिलोंग करते थे और ये फ्रांस से पढ़ के आई थी। तो इसलिए हमें यहाँ देखने को मिलता है कि ये इंडियन वीमेन की जो बर्डन ऑफ लाइफ है इनको अलग लगी होगी, क्योंकि ये फ्रांस से आई थी या हंगरी से आई थी, तो इंडिया की लाइफ बहुत ज़्यादा डिफरेंट है वहाँ की लाइफ से, तो इसलिए इन्होंने यहाँ की life day to day life को डिपिक्ट करना शुरू किया इनकी पेंटिंग में। Here in this painting, three women are portrayed in the center of the picture, plan, plain with yellow, white and red saris placed within the background of nature. तो यहाँ पर आप पेंटिंग देख सकते हैं। तो इसमें प्लेन कलर ही हमें ज़्यादा देखने को मिलते हैं, इसमें आ, वो थ्री डी नेस ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिलती है, बट फिर भी ये पेंटिंग थ्री डी और मॉडर्न पेंटिंग्स जैसी दिखती है। The women and trees are painted as flat shape. Flat shape मतलब होता है जिसमें हम थ्री डी लुक नहीं देते हैं या शेडो वगैरह ज़्यादा नहीं देते हैं, शेडिंग नहीं करते हैं साइड में, तो वो फ्लैट शेप के होते हैं। तो यहाँ फ्लैट शेप के दिखते हैं। And Shergill not given any depth in the landscape and prefer a semi abstract pattern as a modern artist. तो यहाँ पर इन्होंने डेप्थ नहीं दी है, डेप्थ मतलब थ्री डी नहीं दिख रही है, पीछे की चीज़ें छोटी नहीं है, पीछे की चीज़ें उसमें गहराई नहीं दिख रही है पेंटिंग में हमें, वो टू डी पेंटिंग जैसी दिखती है, लेकिन वो भी एब्स्ट्रैक्ट, सेमी एब्स्ट्रैक्ट पैटर्न के हिसाब से। एंड आर्टिस्ट की बात करें यहाँ पर, Amrita Shergill was born in Budapest Hungary on January 30 1913 AD and Hungarian mother and scholar Indian father of Sikh royal family. And the family return to India after the First World War in 1921 and she learn painting from Ecole Nationale, the famous art school in France. And after spending about 6 years in Europe, she longed to come uh, back to India, and from 1935 onward, after she came back to India till her death and age of 28 in 1941. तो इनकी जो डेथ है वो एट ट्वेंटी एट ईयर्स में ही हो गई थी, काफ़ी कम समय में ये चली गई। And she produce about forty paintings in oil which are considered as a masterly creation of Amrita Shergill. तो इन ट्वेंटी एट ईयर में ही इनकी डेथ हो गई थी और, और ये बस फोर्टी पेंटिंग्स आपके अपने लाइफ में बना पाई। और अगर इनके क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चन में जैसे देखते हैं हम, in which medium the mother and child painting is made, तो मदर एंड चाइल्ड को यहाँ पर वाटर कलर से बनाया गया है। And mention the title of the paintings done by painter Amrita Shergill. Amrita Shergill की painting का जो टाइटल है वो Haldi Grinder है। Name of the painting done by Raja Ravi Varma, तो वो Ram Venkat Singh pride of the ocean है। फोर्थ की बात करें, what is the full name of MF Hussain, तो वो है uh, Maqbool Fida Hussain. And question number five, who known as father of Indian modern art, तो इंडियन मॉडर्न आर्ट के फादर यहाँ पर Raja Ravi Verma को कहा जाता है। And mention the title of the painting done by the Jamini Roy painter of the Mughal school, painter Jamini Roy, तो इसमें मदर एंड चाइल्ड इन्होंने बनाई है। Mention the title of the painting done by Jamini Roy painter of the painter of the painter of the modern modern period, और बंगाल पेंटर भी कह सकते हैं इनको, painter of the modern period और बंगाल पीरियड, ठीक है, ये मुगल यहाँ गलत से लिखा हुआ है। Who was the father of the folk renaissance of India, तो फोक रेनेसेंस ऑफ इंडिया की अगर father of folk renaissance of India की बात करें तो वो हैं जैमिनी रॉय। अगर सिर्फ रेनेसेंस ऑफ इंडिया की बात करें, who was the father of renaissance of Indian art या रेनेसेंस ऑफ इंडिया, तो उसमें हम लिखेंगे यहाँ पर अवनींद्रनाथ टैगोर, अबनी बाबू, ठीक है। In which Indian women busy in tradition activity of grinding dry turmeric, तो कौन सी painting में यहाँ पर हमें ड्राई टर्मरिक को करते हुए इस एक्टिविटी को वीमेन दिख रही हैं, तो वो है Haldi grinder. And who had to drop out their college due to the shortage of money and then he started painting poster for the Indian cinema, तो वो हैं MF Hussain. And he was one of the first Indian painter to use oil paint and master the art of lithographic reproduction mythological subject, तो वो हैं Raja Ravi Verma. ओके, नेक्स्ट अब देखते हैं शॉर्ट क्वेश्चंस। तो यहाँ पर अगर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, evaluate the composition arrangement of the following in short, write short note on the following. तो Ram Venkat Singh pride of the Mother Teresa and Haldi grinder, तो जैसे आपने देखा उसको कैसे लिखते हैं वो वैसे ही आपको यहाँ पर इसको डिस्क्राइब करना है, ये सारी उन पेंटिंग्स को। And describe the contemporary Indian painting Mother Teresa in short, तो यहाँ पर मदर टेरेसा को शॉर्ट में डिस्क्राइब कर सकते हैं। What was been shown by Jamini Roy in his painting name mother and child, what has been shown by Jamini Roy in his painting name mother and child, तो इसमें वो लव दिखाया गया मदर एंड चाइल्ड का, और जो भी painting में दिख रहा है वो कॉम्पोजिशन आप यहाँ पर लिख सकते हैं।
एंड शॉर्ट आंसर्स देखें आप, which one of the contemporary Indian painter you like the most, ये इस टाइप का क्वेश्चन नहीं आने वाला है, लेकिन फिर भी आप जब आ, कोई तो आप Painting पढ़ेंगे ही बहुत अच्छे से, तो वो आप यहाँ पर लिख सकते थे, और अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो लिख सकते हैं। And identify any relevant painting of the modern period including in your course of study, comprising the following features and explain them in the paintings accordingly. तो ये paintings किस में दिख, ये features किस painting में दिखते हैं? He was the father of the folk renaissance in India and who traveled to the countrysides of Bengal to learn from the folk artisan the expressive power of their lines to create an alternative vision of modern Indian identity in art. तो वो हैं हमारे जैमिनी रॉय, और जैमिनी रॉय की Painting है Mother and Child, तो उसके बारे में यहाँ पर आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है depicting Indian women busy in the traditional activity और of grinding dry turmeric had to be painted in Indian style. तो ये फीचर्स किस में दिखता है? तो ये ड्राई टर्मरिक की अगर जहाँ बात हो रही है तो वो हल्दी ग्राइंडर है, तो यहाँ पर आर्टिस्ट का नेम लिखना है, आर्ट वर्क का नेम लिखना है and description of the art work, उसका डिस्क्रिप्शन देना है। And describe one more two contemporary Indian paint, name of the artist, their art work, name of the medium of the technique and description of the paint. कोई भी टू आर्टिस्ट ले लेंगे, उनके जो मीडियम है Painting करने का और कौन सा टेक्निक है वो यहाँ पर आप लिख देंगे और उनकी Painting के बारे में डिस्क्राइब कर देंगे थोड़ा बहुत। एंड लॉन्ग क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर लॉन्ग क्वेश्चन आता है to achieve and learn the purity of the pat paintings, तो ये वही है जैमिनी रॉय, तो उनके आर्ट वर्क के बारे में आपको यहाँ पर लिखना है। And he had to drop out the shortage of money, college shortage of money की वजह से किसने कॉलेज छोड़ा था, तो वो है MF Hussain, तो उनके आर्ट वर्क के बारे में यहाँ पर लिखना है, उनकी Painting के बारे में लिखना है। तो ये सारी चीज़ें और ऐसे ही क्वेश्चंस इस बार भी आने वाले हैं, तो ये बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं आपके लिए अगर आप 2023 में एग्ज़ाम दे रहे हैं तो, क्योंकि आपके पैटर्न में इसी टाइप के क्वेश्चन हैं सारे, तो आप ये बहुत अच्छे से पढ़ करके जाएंगे। तो I hope ये वीडियो आपको आ, समझ आया होगा, पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कर सकते हैं अगर वो class 12 में पढ़ते हैं और उनके पास Painting सब्जेक्ट है। और हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और आप 12th क्लास में Painting के स्टूडेंट हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.